कबीर पांच पहर धंदे गया और तीन पहर रया सोई एक पहर हरी ना भजा फिर मुट्ची कहां से हुई आठ पहर 24 गंटे को आठ पहर मने पहले आठ पहर होटी थी 24 गंटे आप प्रमात्मा कहते हैं तो एक पैर में आठ एक पैर में तीन गंटे होगे तो प्रमात्मा कवीर जी ये बताना चाहते हैं कि तीन पैर तेतन दंदा करया पंदरा गंटे पांच पैर तो और तीन पैर तो सो गया यानि एक जिनराज प्रोटल पूरा कर दिया और एक पैर हरी ना बजा तीन गंटे भी बगवान को नहीं दिये तो गया पांच पैर धंदे गया तीन पैर गया सो हुई एक पैर हरी ना बजा तो मुक्टी कहां से हुई यानि टोटल तीन गंटे फरमात्मान बता जी कि पूरे तोविश गंटे हो तीन गंटे आप वगवान के वज़न में अवस्य लगाओ और उनका ये नहीं अगे इस पैसल ले जी कांब बैठ के लगा लो बहुत से में उता अपने पास जैसे आप जी कोई मज़दूरी के लिए जाते हो गरसे वहां तक गंटा एक लगए मालका सिमन करता जा बस में बैठ कर जा रहे हो कोई काम बस वहां बग्ती करे हैं खेतों में जा रहे हो खेतों से गंटे लेकर तक जो खूँब बग्ती करा अपना मंतर ने याद रुख है और बहुत से ऐसे काडिये हैं को काम करते करते हीं भगवान की बग्ती कर सकते हैं जैसे खेत में आरी हल जोडता है अब देखें पर लहीं आलें में लखनी सुन्पी रागनी गाएं जाते अधी जोडें जाते तो आप अजवान की लगती भी करें सभी आर्टी करन लग जाते ही ज़ानी जोलन जाते हैं तो फिल्मी गाणे गावा है तो और प्रक्वाद सोच रहें तो इस फरकार हमने अपना समन में तीन गंट एक आसे मननिकालने पाई जैसे सुबह का नेतनेम आज कौन गंटा लोगा है चंदरा मेंट की अशुर निकंदर मेंटी ए गंटा की हो गया आज केंपिसमेंट ही आर्पी ओपी है डेड़ गंटा दाकी डेड़ गंटा का सिमन भी हो जा ला सिमन आज गंटा मन त्रे गंटे का स्वांस्टाइब